बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे GujaratiFarshan पात्रा के भजिए। इस गुजराती नाश्ते को स्पेशल तड़का देकर बनाया जाता है। इसका जो बेसन का घोल बनता है उसी को इतना टेस्टी और चटपटा बनाया जाता है कि जैसे ही आप इसे फ्राई करोगे वैसे ही खाने वाले पूरी प्लेट भर के खा जाएंगे। आप इसे नाश्ते के तौर पर खा सकते हो, चाय के साथ खा सकते हो, मेहमानों को दे सकते हो, बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हो। तो चलिए गुजरात का बहुत ही फेमस स्ट्रीट फूड Pattarveli के भजियों को किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। तो देखिए ये अरबी के पत्ते यानी पत्तरवेली के पत्ते मैंने ले ली हूँ। कुछ पत्तों को मैंने इसकी डंडियाँ साफ़ करके पहले से रख दी हूँ। ये जो पीछे साइड ये डंडी आती है ना, इसे चाकू की मदद से हमें काट लेना होता है, ताकि जब इसके हम पकोड़े भजिए बनाए ना तो आटा लगाकर फोल्ड करते हैं तो आसानी से फोल्ड हो जाए। तो इस तरह से चाकू की मदद से जो मोटी मोटी डंडियाँ होती है ना उसको काट लेना है। जो एकदम पतली पतली होती है उसे नहीं काटेंगे तो भी चलेगा, जो मोटी मोटी इसकी नसें इस तरह से होती है उसे निकाल लेना है। ये साइड में भी थोड़ी थोड़ी मोटी नसें होती है तो इसको भी निकाल लेना है। थोड़ा अगर आपको काटते टाइम पर इस पर पत्ता फट भी जाए तो भी कोई बात नहीं, हम बेसन का आटा लगाते हैं तो अच्छे से चिपक ही जाता है ये। तो इसी तरह से सभी पत्तों को हम काट लेंगे और इसके जो ये रेशे निकलते हैं इसे फेंक देना है। इसे अच्छी तरह से दो से तीन बार पानी से धो लेना है और फिर अच्छे से सुखा लेना है कॉटन के कपड़े से। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि क्या करना है। पत्तों को धोकर मैंने साइड में रख दी हूँ। वहाँ तक देखिए बेसन का घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ढाई कप यानी ढाई सौ ग्राम बेसन यानी चने के आटे को छान कर ली हूँ। ये दो कप है और ये आधा कप। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे हम। तो सबसे पहले डालेंगे हम नमक टेस्ट के हिसाब से। दो चम्मच है हरी मिर्च का पेस्ट, दरदरी सी हरी मिर्च पीसी है मैंने। इसका जो फ्लेवर होता है ना तो हम सारा बेसन में ही देंगे, क्योंकि जो पत्ते होते हैं पत्ते में कुछ भी फ्लेवर नहीं होता है। तो बेसन के आटे में ही हमें चटपटा सा फ्लेवर देना है, थोड़ा तीखा, थोड़ा खट्टा, थोड़ा मीठा, इस तरह से। तो मिर्ची मैं ज़्यादा ले रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्ची ले लें। डेढ़ चम्मच मैंने कुटी हुई अदरक ली हूँ, आधा चम्मच है हल्दी पाउडर, आधा चम्मच है धनिया पाउडर, आधा चम्मच है ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन ली है। इसे थोड़ा सा हाथों पे क्रश करके डालेंगे ताकि इसमें से खुशबू अच्छी सी आए। दो पिंच हींग डालेंगे इसमें। अब इसमें डालेंगे एक नींबू का रस, दो चम्मच शक्कर लिए मैंने, तो आप इसकी जगह पर थोड़ा सा गुड़ भी ले सकते हो। तो ये बेसन का जो हम आटा तैयार करेंगे वो ही बहुत चटपटा बनकर तैयार होता है। दो चम्मच इसमें हम तेल भी डाल देते हैं। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं।
अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका घोल तैयार करना है हमें। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं, और इसमें लम्स भी ना हो, इस तरह से अच्छे से फेंट ले। बैटर को मैंने मिक्स कर दी हूँ और देखिए एक भी इसमें गुठलियाँ नहीं है। और मैंने 250 ग्राम बेसन ली थी तो उसमें मुझे एक गिलास पानी लगा है और 12 से 15 छोटे साइज़ के पत्ते हैं तो मैंने 250 ग्राम बेसन ली हूँ। तो आप अपने पत्तों के हिसाब से इसमें बेसन ले सकते हो। और देखिए इतना गाढ़ा है हमारा घोल, तो इस तरह का बेसन का घोल चाहिए हमें। तो अभी इसे 5 मिनट के लिए मैं साइड में छोड़ देती हूँ ताकि बेसन अच्छे से फूल जाए। उसके बाद हम इसे पत्तों पर लगाएंगे। यहाँ पर 5 मिनट हो गए हैं। देखिए बेसन का घोल भी थोड़ा सा फूल गया है। तो अब मैंने जो पत्ते लिए थे उसे भी अच्छी तरह से धोकर जाली वाले बर्तन में रख दी थी। चलिए अब ये बेसन के घोल को हम पत्ते पर लगा लेते हैं। तो जिस तरफ से हमने डंडियाँ काटी थी वो वाले भाग पर बेसन का घोल लगाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह से हल्के हाथों से हम लगाएंगे ताकि पत्ता हमारा टूटे नहीं। सभी पत्ते पर अच्छी तरह से बेसन का घोल लगा देना है। अब एक और पत्ता ले लेंगे हम और इसके ऊपर इस तरह से रखना है। तो आप किसी भी तरह से पत्ते को सेट कर सकते हो। इस पर भी पूरे पत्ते पर अच्छी तरह से बेसन का घोल लगा लेंगे। आप चाहे तो ब्रश की मदद से भी बेसन का घोल पत्तों पर लगा सकते हो। एक पत्ता इसी तरह से और ले लेंगे हम और इस तरह से रख देना है और इस पर भी बेसन का घोल लगा लेंगे। तो 4 पत्तों से मैं एक रोल बनाकर तैयार करूँगी। आप चाहे तो 3 पत्ते ले लीजिए, 5 पत्ते ले, 4 पत्ते ले, आपको जितने लेना है उस तरह से आप पत्ते लेकर इस पर बेसन का घोल लगा सकते हो। एक पत्ता, ये चौथा पत्ता भी ले रही हूँ मैं और उसे इस तरह से लगा दूँगी और इस पर भी बेसन का घोल लगा देंगे। बस हमें इसका रोल बनाना है, इसीलिए पत्तों को इस तरह से एडजस्ट कर लेना है अपने। ये देखिए चारों पत्तों पर बेसन का घोल लग चुका है। अब हम उठाकर थोड़ा सा इसे फोल्ड कर देंगे। यहाँ बेसन का घोल लगा लेंगे ताकि जब इसे फोल्ड करें ना तो आसानी से ही चिपक जाए। ऊपर से भी इसी तरह से हम फोल्ड कर लेंगे चारों पत्तों को। ये देखिए इस तरह से इस पर भी बेसन का घोल थोड़ा-थोड़ा लगा देंगे ताकि चिपक जाए आराम से और स्टीम करते टाइम पर ये खुले नहीं। किनारियों को भी इस तरह से फोल्ड कर देंगे हम और इस तरह से भी फोल्ड करके थोड़ा-थोड़ा बेसन का घोल लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से हो गया है ना। अब रोल आपके आसानी से बन जाएंगे।
ये देखिए इस तरह से मैंने घोल लगा दिया है। अब इसे पकड़ते हुए हमें फोल्ड करना है दबाते हुए। तो यहाँ पर भी थोड़ा थोड़ा लगा देंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए। तो देखिए ये रोल हमारे इस तरह से बनकर तैयार हो जाते हैं। इसे एक प्लेट में रख देंगे हम और इसी तरह से बाकी सारे रोल बना बना कर तैयार कर लेते हैं, फिर इसे स्टीम करेंगे। यहाँ पर चार पात्रा के रोल बनाकर रख लिए मैंने। तो चलिए इसे स्टीम कर लेते हैं। यहाँ पर पात्रा को स्टीम करने के लिए देखिए एक स्टीमर में मैंने तीन गिलास पानी गर्म कर ली हूँ। इस तरह से जाली पर हम स्टीम करेंगे। अगर आपके पास स्टीमर ना हो ना तो कोई भी बड़ा सा पतीला या कढ़ाई ले ले और उसमें पानी गर्म करके इस तरह की स्टैंड रख दे और उसमें कोई जाली वाली बर्तन हो ना, जाली वाली प्लेट वगैरह, तो उसमें रखकर आप पात्रा को स्टीम कर सकते हो। तो स्टीमर में मैं स्टीम करूँगी। तो इस तरह से इसकी प्लेट रख देती हूँ जाली वाली। थोड़ा सा तेल लगा देंगे ताकि जब पात्रा स्टीम हो जाए तो आसानी से निकल पाए। पानी अच्छी तरह से गर्म हो जाए उसके बाद ही इसमें पात्रा को स्टीम करने रखना है। तो इस तरह से एक एक पात्रा के रोल को हम स्टीम करने रखते जाएंगे। थोड़े से छुट्टे छुट्टे ही रखना है ताकि अच्छी तरह से सब तरफ से स्टीम हो पाए। तो ये चारों पात्रा के रोल मैंने रख दी हूँ। अब इसका ढक्कन ढककर हम मीडियम फ्लेम पर पंद्रह से बीस मिनट तक स्टीम होने देंगे इसे। यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं, हम पात्रा को चेक कर लेते हैं। पात्रा स्टीम हुआ है कि नहीं उसे चेक करने के लिए एक लकड़ी को डालकर चेक करेंगे। लकड़ी एकदम क्लीन निकलेगी, इसका मतलब कि पात्रा हमारा स्टीम हो चुका है। आप चाकू की मदद से भी इसे चेक कर सकते हो। ये देखिए लकड़ी एकदम क्लीन है, तो पात्रा हमारा पक चुका है, स्टीम हो चुका है। मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे निकाल कर पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसे कट करेंगे। पात्रा के रोल पूरी तरह से ठंडे हो चुके हैं। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं हम। तो तेज़ धार वाला चाकू लेना है हमें और इसकी कटिंग कर लेना है। ये देखिए हमने बेसन का आटा अच्छी तरह से डाला था ना, तो देखिए कितनी अच्छी तरह से चिपक गया है और एक एक लेयर हमारी अच्छी से दिख रही है। पतला छोटा आप अपने हिसाब से इसे काट सकते हो। जो लोग तेल वाला नहीं खाना पसंद करते हैं ना, तो वो लोग इसी तरह से स्टीम किया हुआ भी पात्रा खाओगे ना तो माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी लगता है ये। बेसन का आटा हम ज़्यादा लगाते हैं ना, उसकी वजह से देखिए अच्छी तरह से ये चिपक जाता है। तो ये अभी मैंने दो रोल को कट की हूँ और ये दो रोल उठाकर फ्रिज में रख दूँगी। तो ये चार से पाँच दिन तक ख़राब नहीं होते। आपको जब भी नाश्ते में खाना हो या कोई मेहमान आया हो तो फ्राई करके देना हो तो आप इसे निकाल कर काटिए इस तरह से रोल की तरह और फ्राई करके तड़का करके मेहमानों को या घर में किसी को भी दे सकते हो। तो ये चार से पाँच दिन तक ख़राब नहीं होते। तो मैं इसे डब्बे में भरकर फ्रिज में रख दूँगी। और इस पर चलिए थोड़ा सा हम तड़का कर लेते हैं।
गैस पे कढ़ाई रखी हूँ मैंने, उसमें दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया, उसमें आधा चम्मच राई के दाने डाल के इसे अच्छे से तड़कने देते हैं और साथ ही में आठ से दस कड़ी पत्ता भी डालेंगे। राई अच्छी तरह से तड़क गई है, गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे और दो चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। सफ़ेद तिल को लास्ट में ही डालना है क्योंकि ये बहुत जल्दी जलने लगती है। अब जो हमने पात्रा की कटिंग करके रखी है वो डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसे ज़्यादा हमें पकाना नहीं है, बस थोड़ा सा ही हम इसे इस तरह से तड़का कर लेंगे ताकि ना बहुत अच्छा फ्लेवर आए इसमें, क्योंकि ये पूरी तरह से स्टीम किए हुए तो पके हुए, ज़्यादा इसमें चम्मच नहीं चलाना है। दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेना है। हल्के हाथों से मैं चम्मच से हिला देती हूँ। तिल्ली, कड़ी पत्ता और राई का भी इसमें टेस्ट जाता है ना, तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है इस तरह से तड़का करते तो। ये पात्रा के भजिए खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, खट्टा मीठा तीखा स्पाइसी चटपटा सा टेस्ट लगता है। तो चलिए ये हो चुका है, मैं गैस बंद कर देती हूँ और गर्मा गर्म पात्रा के भजिए को हम डिश आउट कर लेते हैं। ये देखिए माशाल्लाह कितने बेहतरीन दिख रहे हैं। और ऊपर से इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और मेरे पास गीला नारियल है तो वो भी थोड़ा सा क्रश करके डालूंगी, वो ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हो, आपके पास हो तो आप डाल सकते हो। ये हमारे गुजरात में ना जगह जगह फरसान की दुकान पर मिलते हैं, तो बहुत ही खाने में मज़ेदार लगते हैं। आप इसे आसानी से घर पर बना सकते हो। आप चाहे तो इसे ठंडा भी खा सकते हो, ठंडे भी खाने में अच्छे ही लगते हैं। ये एक भी पात्रा हमारा टूटा नहीं है, कितना मज़ेदार दिख रहा है।
अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे Video को Like और share कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।